हेलो दोस्तो स्वागत है आपका PLC Learning Point पर आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Switch Series Circuit क्या होता है और Switch Parallel Circuit क्या होता है PLC Programming को समझने के लिए Series और Parallel को समझना बहुत जरूर ही है तो सबसे पहले हम Series और Parallel का एक Basic Concept समझेंगे उसके बाद उसका हम PLC Program बनाएंगे और PLC Program बनाने के बाद हम उसका एक HMI Design करेंगे और HMI के थुरू Program को कंट्रोल करके देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों PLC Learning Point पर किसी भी वीडियो को हिंदी इंग्लीश या किसी और लेंग्वेज में देखने के लिए सेटिंग पर जाना है उसके बाद सब्टाइटल पर क्लिक करना है यहां पर आप देखोगे देखें अभी मैंने English सेलेक्ट किया हुआ है तो यहां पर English लिखा हुआ आ रहा है यदि मैं Hindi सेलेक्ट करता हूँ तो यहां पर जो वीडियो का सब्टाइटल है वह हिंदी लिखा हुआ आता है ठीक है ना उसके बाद यह सब्टाइटल ओन ओफ करना है तो आप यहां से ओन भी कर सकते हैं और सब्टाइटल को ओफ भी कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं देखिए स्विच सिरीज सर्किट में यहां पर दो स्विच और एक लेंप का यूस किया गया है सरकिट डाइगरां में आप देखोगे तो पहला स्विच और दूसरा स्विच और इसकी वजह से लेंप ओफ हो है ठीक है धिकाल न इच्टीम यहां पर देखने वाली बात यह कि कि दोनों स्विच को जब on किया गया है तब lamp on हुआ है आगे देख लेते हैं parallel circuit के बारे में देखिए इसमें भी दो स्विच दिये गए हैं दोनों स्विच जब off है तो lamp off है दोनों में से एक switch on है तो यहाँ पर lamp on हो जाता है ठीक है ना और अगले circuit में भी दोनों में से कोई एक switch भी on होता है तो lamp on हो जाता है ठीक है अब यहाँ पर switch को हम एज़े PLC का input मानते हैं और lamp को एज़े PLC का output मानते है ठीक है ना switch और lamp के लिए जो addressing करनी है वो मैंने यहाँ पर दिखाई यह और इसकी condition इस तरह से बनेगी यह हम PLC programming में चलके देखेंगे तो चलिए अब चलते हैं प्रोग्रामिंग की तरफ देखें इंपूट के लिए हमको लिखना है LD space X0 फिर एक बार इंटर करेंगे तो इस तरह से एक input एड हो जाता है उसके बाद हमने एक input एड किया है X1 ठीक है तो यहां पर लिखना पड़ेगा LD space X1 LD का मतलब होता है NO contact ठीक है न आउटपूट के लिए हमको Y0 लेना है तो आउटपूट के लिखना पड़ेगा OUT space Y0 तो यहां पर देखें आउटपूट एड हो जाता है ठीक है ना अब एक बार हमको compile पर क्लिक करना है उसके बाद बिल्ड पर या फिर F4 से हम इसको डारेक्ट शोटकट की के तुरूट कर सकते है ठीक है ना compile करने के बाद देखिए हमको यहां पर एक option मिलता है simulation का तो start simulation पर जब हम क्लिक करते हैं तो यह जो प्रोग्राम है यह इस simulator के अंदर download हो जाता है इस तरह से जब यह प्रोग्राम डाउनलोड हो जाता है उसके बाद हमको यहां से close करना है देखिए यह जो error का indication था अब यह हट के run का indication आगया ठीक है ना मतलब अभी हमारा simulator active हो चुका है X0 को on करने के लिए shift plus enter की को press करना है X0 on हो जाता है उसके बाद X1 को on करने के लिए shift plus enter जब हम on करेंगे तो यहाँ पर देखिए X0 X1 red का मतलब off है दोनों off है तो Y0 off है ठीक है एक input को on करता हूँ मतलब यदि मैं X0 को on कर देता हूँ sorry X0 को जब on करते हैं तो Y0 on नहीं होता है ठीक है ना और X1 को भी on करेंगे और X0 को off कर देंगे तब भी y0 on नहीं होता है ठीक है इसको भी on कर दिया लेकिन जब दोनों को on कर देंगे तो y0 on हो जाएगा ठीक है ना तो series circuit में जितने भी input add होते हैं मतलब हम x0 के बाद x1 x2 x3 जितने भी input यहां पर add करते हैं series circuit में तो output तब तक on नहीं होता है जब तक हम सारे input on नहीं कर देते हैं ठीक है ना अब हमको देखना है parallel circuit के बारे में तो देखे यहां पर यह parallel circuit के बारे में दिखाया गया है इस program को edit करने के लिए हमको यहां पर देखे एक बार click करना है और इसमें monitor right mode लिखा हुआ आएगा shift plus f3 से भी हम program को edit कर सकते है ठीक है अभी program हमारा online है यहां पर जाना है यहां लिखना है ld space x2 ठीक है इसमें हमने x2 और x3 दो input यूज़ कर रहे है और y1 एक output यूज़ किया है ठीक है तो इस तरह का एक यह logic यहां पर add हो जाता है अब इसको फिर से हमको rebuild करना पड़ेगा और फिर से इसको हमको program को change करना पड़ेगा तो यहां पर online program change shift plus f4 से हम कर सकते हैं इस पर click करने के बाद यहां पर जब हम yes करते हैं तो यह program फिर से simulator के अंदर upload हो जाता है डाउनलोल हो जाता है उसके बाद देखिए यहां पर लिखावा आता है online program has completed ठीक है फिर हम एक बार ok कर देते हैं अब देखिए एक स्टू और एक स्ट्री दोनों ओफ है तो वाइवन ओफ है ठीक है यहां पर एक स्टू एक स्ट्री दोनों ओफ है next condition में देखिए एक स्ट इंटर से हम ओन करेंगे y1 ओन ओन हो जाएगा इसकु फिर से हमेग बार off करते हैं और नीचे वाले मतलब x3 को ओन करेंगे तब भी on ओन हो जाता है ठीक कि यह पर देखी एक्सटू और एकसे दुरूंस दूसे कि से किसी एक को एक कर देते तो वाय वन ओन हो जाता है ठीक है धोनों को जब अटभी देखिए टीक गार्स सरकीट वहाई take जाता है ठीके ना तो यह होगे इसका basic concept series और parallel का अब हम इसका HMI design करके देखेंगे और HMI की through in input और output को control करके देखेंगे HMI design करने के लिए हमको GT designer 3 को open करना है इसी में HMI को design किया जाएगा HMI के लिए सबसे पहले हमको यहां पर click करना है और फिर एक बार हमको click करना है bit switch पर फिर इसको double click करके draw करना है तो यहां पर एक push button add हो जाता है एक switch हो जाता है ठीके ना हमको इसको जितना बड़ा लेना चाहिए उतना बड़ा हम इसको ले सकते हैं ठीक है HMI का फूल वीडियो मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि इसको किस तरह से एड़ करना है क्या है आप उसकी detail और ज्यादा महां से देख सकते हो इंपूट देखिए हमको एकस जेड़ो और एकसवन दो भी इंपूट है तो हमको यहां पर एकस जेरो लिखना फिर इंटर करना है को ममेंटरी स्वीच या फिर सेट स्वीच रखना है अभी मैं सेट इस रख लेता हूं ठीक ना है कि ये का मतलब जब एक बार हम मिसको ओन कर देते हे तो फिर वो जाता है मतलब ौह ओन ही रहता है पिज इस पर आप इसकी 7 में जा कि इसका फॉन्ट वगरा जो भी चेंज करना आफ कर सकतें देखिसे स्वीच का दिम को शेपड चेंज करना मतलब वो स्वीच कि और टाइप का हम को यूज करना है तो हम किसी ओट अपका भी यहां पर स्विच एड़ कर सकते हैं ठीक ना इस तरह का मैं एक स्विच यहां पर चूज कर लेता हूं एंटर करते हूं तो देखे स्विच ए लिखा इसका थो थो इसा करना है जो भी मिसमें कर चाहें बहुत सारे ओप्शन्स मिलते हैं इसका कलर भी मिसमें चैंज कर सकते हैं ठीके ना अभी मैं इसका कलर रेड चूस कर लेता हूँ ठीक है स्विच ए उसके बाद यहां से में करूँगा ओके तो इस तरह का एक स्विच एड हो जाता है ठीक है इसकी जो एड्रेसिंग है वो है X000 यसी को Ctrl-C करके Ctrl-V करेंगे Ctrl-C से Copy होता है और Ctrl-V से paste होता है ठीक है तो यहां पर X00 की जगे अब हमको Aid करना है X001 यह भी सेट रहेगा इसका भी स्टाइल लेगा दी हमको चैंज करना है तो हम इसका स्टाइल किसी ओ टाइप का चैंज कर सकते है तो यहां पर मैं अभी यह वाला ट्रोगलिक्ट्य कर ले ता हूं ठीक है आफ के लिए एक और ऐं के लिए अलगए तो यह दोनों के लिए विनने चॉबल स्ट एड किया स्टे कि प्रशक करना है एकश्च बी टेक्समीं जाना पड़ेगा त Çünkü लिखा हुआ है तो इसको हम कर देंगे इसका यदि कलर चेंज करना है तो हम कलर भी चेंज कर सकते हैं उसके बाद हमको करना है ओके तो यह स्विच भी एड हो गया ठीकिन अब हमको यहां पर एक आउटपूट के लिए देखे हमको लेंप चूज करना पड़ेगा बिट सब्सक्राइब इस तरह से डबल क्लिक करके यहां पर ड्रो कर सकते हैं इसपर मैंग डबल क्लिक करता हूं और इसके एंडरेसिंग में को लिखना है पड़ेगा रवाइजीट क्योंकि एक जिरो और एक्स वन के साथ में हमने यह जिरो यहां करना तरह कि हम स्वीच यहां पर एड़ कर सकते हैं तो अभी जो नॉर्मल है वही वाला हम अज रहने देते हैं उसके बाद कitely उगिए करेंगे इसके भी टेक्सट में या को हम लिख देते लैम वन या फिर हम लिख दते हैं लेम ए ठीक है तो इंटर ओन तो नटर है तो और इसका फोंट भड़ा देता एक बार इसका फोंड कर देता हूं इसक Adventure कर देते हैं इसको एदि-बॉल्ड करना चाहें तो बोल्ड बूर्ड भी कर सकते हैं ठीक हैं और इसका यहां पर रेडश कर लेता हूं जो भी आप तो डीन हम करना चाह ρ이드 ठीक है अब हमको देखिए इसका सिमुलेटर एक्टिव करना है ज़िए हमको इसका प्रिव्यू देखना है तो यहां से ओन और आफ करके हम देख सकते हैं ओन की कंडिशन में देखिए यह स्वीच इस तरह रहेगा और कि कंडिशन में किस तरह रहेगा वो सारी चीजी हम यहा है तो यहां पर एक आप्शन आता है सिमुलेटर एक्टिव का अगा देखिए जब सिमुलेटर ओन होता है तो इस तरह से एक हम को दिखाई देती है यदि मैं एक्स जिरो को शिप्ट प्लस इंटर से ओफ कर देता हूं तो यहां पर देखिए यह लेंप भी ओफ हो गया है अगा अब हम को देखना है कि यह स्विच जब हम करते हैं और स्वीच को भी ओन करते है तो लेंप आण होता है यह प trilogy है एक बार स्पर एक्टर मes खरोगा तो देखिए एक जिरो और तो भी पर ऑन सब्सक्राइब करेंगे और इसकी जो एड्रेसिंग है वो देखिए पैरल सर्किट के साब से अब सब्सक्राइब करेंगे यहां पर देखित एक दो एक बार करेंगे तो यह फिर यहां पर देखिये आ के लिया है तो इसका मैं शीच ए ले लेडे ताओ टी भी हमने दो यहां पर switch use कर लिए हैं तो इसका नाम में दूँगा switch C ठीके ना फिर इसको okay करेंगे और यह जो switch B है इसको हम देंगे switch D इसके addressing देंगे X3 ठीके ना X2 and X3 एक बार okay करता हूं आप देखें यहां पर text पर एक बार क्लिक करूंगा यदि इसका font वगेरा और भी कुछ हमें चेंज करना है तो हम कर सकते हैं switch C की जगे switch हमको यहां पर D लिखना पड़ेगा ठीक है A B C D Lamp 1 की जगे अभी हमको लिखना पड़ेगा Lamp 2 और Y00 की जगे हमको लिखना पड़ेगा Y001 ठीक है अगे करेंगे उसके बाद देखे टेक्स्ट में जाना है और यहां पर जो लेंप वन लिखा हुआ इसको करना पड़ेगा Lamp 2 इसका कलर यदि हमको चेंज करना है तो हम इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं फॉन्ट का कलर यहां पर ग्रीन है इसका अभी में ब्लेक करना है यह यह रिफ्रेश होके यह जो स्वीच है यह एड हो जाते है ठीक है ना इस तरह से स्क्रीन डाटा विल भी अपड़ेटेट प्लीज वेट थोड़ा साम को वेट करना पड़ेगा दस से पंद्रा सेकंड गा उसके बाद यह एचमाई अपडेट हो जाती है अजय कि देखिए अपडेट होगई है अब इसको करना है मिनिमाईज यहाँ पर इस प्रोग्राम में देखिए एकस्ट्टू को आफ कर देता हूं शिप्ट प्लस इंटर से और एक्स्ट्री को भी वाफ कर देता हूं देखिए लैम्प आफ ओफ हो गया ठीक है देखिए ज X2 X3 जब दोनों on हो तब भी Y1 on होना चीए ठीक है ना एक बार जब मैं इस पर सिंगल क्लिक करता हूँ तो देखिए Y1 मतलब Lamp2 on हो गया है और इसको भी एक बार क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए Lamp on है अब यदि इसको बंद करना है इस स्विच को आफ करना है तो पर में इस पर डबल क्लिक करके रखूँगा तो देखिए स्विच ओफ है लेकिन फिर भी Lamp on है ठीक है ना तो यह पैरलल सरकीट और स्रीस सरकीट का एक कॉंसेप्ट था वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताए क्योंकि आपके कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलत है वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ इसाथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो को पुरा देखने के लिए बहुत बहुत कि तो वीडियो मेरे